नमस्कार दोस्तों वीडियो में आपका स्वागत है वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंस हमारे चैनल पर गीवे चल रहा है इसमें भाग लेने के लिए आई बटन पर जाकर देख सकते हैं और फ्रेंस आज की वीडियो में बनाऊंगी एक हैंड पर्स हैंड पर्स बनाने के लिए मैंने यह दो फैबरिक लिया है यह में फैबरिक है उपर का और इसका लाइनिंग है इसको मैं उल्टा रखूंगी इस पर इसको मैं उल्टा रखूंगे और इसकी लंबाई मैं रखें हूं 30 इंच एंड चोड़ाई है इसकी 10 इंच अब हमें क्या करना है मैं इसके तीन तरफ शिलाई मारूंगे तीन तरफ मैं इसके शिलाई मार दूंगी एक साइड में छोड़ दूंगी इसी तरह मैंने दो इसको मैंने उल्टा किया हुआ है इसको मैं इसके बराबर लेके इसके तीन तरफ शिलाई मारूंगे ऐक साइड हम छोड़ देंगे इसको पलटने के लिए तो फ्रेंट्स इसको सिलते हैं और मैंने लिया है इसके बराबर दू फाइवर इसमें मैं लगाउंगी और यह मैंने लिया है बैल्ट लगाने के लिए इसकी मैंने लबाए लिया है थर्टी एंछ निया है मैंने टूंप इंच और मैंने दूपिस और लिया है इसके बराबर मैं चैन ली हूँ यह मैंने पीस लिया है मैं चैन पे इस तरह रखके मारऊंगी सिलाई हमारी चैन पे नहीं होनी चाहिए तेले तो मैं इस तरह सिलाईह मारऊंगी इस तरह रहे बाद इसके उपर मारेंगे, चैन पर सिलाई नहीं लगनी चाहिए, हम किनारे से सिलाई मारेंगे, पिर मानने वाद हम इसको पलड़ देंगे, इधर भी और इधर भी, दोनों साइड, तो देखें फ्रेंट, ये मैंने शिलाई 4 तरफ माल लिया है, दोनों पीस में, अब मैं इसको स इसका कोरना अच्छी तरह निकाल लेंगे कि इधर भी और इधर भी दोनों पीस मैं इसी तरह सब्सक्राइब दिखाया था ये मैं इसके अंदर डालूँगी देखिए फ्रेंच मैंने दोनों में फ्रूम डाल लिया है अब हमें क्या करना है जिस साइड मैंने छोड़ा था उस साइड में हाँ पिंच ये भी कपड़ाम मूरते हुए और ये भी इसके में चारू तरह सिलाई मार लोंगी इदर समिस्तर मूरते हुए शिलाई मार लेंगी इस तरह हम सारेप ने बाल जींद को भी आ doing को ड़नों फी UP पित्र पर हम चारू तरव सिलाई मार लेंगै बैठने वाले लेड़े कि अि प्रांच सि मैंने चारू तरव स्लाई मार दिया है। ने में अब हमें ख्या करना है ये विस इस तरह रखना है अब मुझे देड़ इंच की दूरी पे इधर से भी और इधर से भी और इधर से भी और इहां से चार इंच की दूरी पे अब हमें क्या करना है यह मैंने इस तरह निसान लगा लिया है अब मुझे यहां से लेकी यहां तक और यहां तक मैं इस पर 15 लाइं मार लूँगी और मैंने जिस तरह बताया था यह चैन में कपड़े लगा लिया है मैंने जो छोटे चोटे पीश दिखाया था आपको तो मैंने इस तरह सिलाई मार लिया है अब मैं इसको इस तरह पलटूंगी इस तरह मैंने पलट लिया है अब हमें क्या करना है इसको मैं फोल्ड करके सिलाई कर दोंगे इसको अंदर करके कपड़े को इस तरह सिलाई मार लिया है अब मुझे क्या करना है यह मैंने चैन भी त्यार करना है जी अब हमें क्या करना है इसको इसके उपर रबके सिलाई मारूंगी बीज के सैंटर लूंगी इतना मेरा इधर छुटना चीए इतना मेरा इधर शुटना चीए दोनों साइड वराबर इधर मैंने पोकिट लगाया है उधर नहीं लगाएंगी यह हमारे जो कपड़ा दूसरा पीस बचा हुआ है दूसरा को न हम इधर लगाएंगे इसको मिस तरह लगाएंगे देखिए प्रैंच यह मैंने 20 सेंडर का निसान लगा लिया है तैनमे और इसमें फैबरिक में भी लगा लिया है अब मैं 20 सेंडर कर जहां निसान लगाएंगे हूं यहां से रखे मैं सिलाई मार दूँगी इधर भी और इधर लिए यह ऊपर रखोंगी और चैन नीचे यह मुझे सिद्धे रखे से लाइ मारनी है तो देखिए एक तरफ में ये लगा लिया है जिव अब मुझे क्या करना है इसको मैं इस तरह करूंगी इस तरह करने वाद कि इसके बराबर में रखोंगी जो खोल लेना है मुझे खुलते हुए मैं सेंटर में लाओंगी और मुझे इस तरह में रखूंगी इसको और इस तरह में रखूंगी इसको मैंने चैन उबन कर लिया है यह मेरा कम्प्लीट हो गया इस लाइड और यह मेरा इस तरह चैन बंद हो गया कुछ इस तरह दिखेगा अब मुझे क्या करना है जो मैंने बैल्ट लिया था अब मैं इसको त्यार करूंगी इसको मैं इस तरह सिलाई मार लूँगी अब अब हमाने क्या करना है मैं पहले इसमें शिलाई मारूँगी यह जो दोनो इसी की पीस हैं इसे पे मारूँगी अब मैं इस पे शिलाई मारूँगी किसी वी तरफ से एक पीस ले लीजिए जैसे कि ये दोनों हो गया मैं ये दोनों मिलाऊंगी यहां से कॉना इस तरह दोनों मिलाते हुए मैं इसमें कि इसको मैं किसी में भी इस तरह डाल के सिल दोंगी इस तरह में जैसे कि मैंने बताया जो एक पीस है इसी में एक पीस पकड़के हम सिलाई मार लेंगे कि इसमाँ झाल कर लें का कि एक जो ज जोंगे जैसे मैंने इस पे मारा इसी तरह मैं चारो कोने पे मार लोगी इसमें भी और इसमें भी तो देखिए फ्रांस इस तरह मैंने ये चारो कोने पे शलाई मार लिया है बड़ते खमें है और मैंने ये बेल्स किसी तरह भी आप डाल की बेल्ड भी लगा ब्रत लगा सकते हैं कि इसमें आप खोल के देखिए कितना बढ़्ट्या फिनिसंग आया है इसमें हमारा एक ही हे पो Grek Navalyim पह्तो बना हुआ है और एक ही है तो लाइक और कमेट जरूर कीजिए और आप इस फैमिलिक मेंबर बनना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब को जरूर सबस्क्राइब करें